नमस्ते बच्चों हमारे सिल्याबस में प्राइटिंग स्कील का एक नया पार्ट यहाँ पर आ गया है जिसका नाम है नारा लेखन बच्चों इस नारा लेखन को किस तरह से हमें लिखना हैं जिसके लिए पार्च मार्क से जो हमें पूरी तरह से मिलवाने हैं वो कैसे मिलवाने हैं, तो उसके बारे में हम आज जानकारी लेने जा रहे हैं, तथा नारा लेखन किस तरह से करना चाहिए, इसके भी कुछ उधारन हम यहाँ पर आज देखेंगे, तो चलो बच्चों पढ़ते हैं नारा लेखन, नारा लेखन याने राजनेतिक, धार्मीक, सामाजीक, एतिहासिक, शैक्षनीक, व्यावसाइक, आदिस अंधर्वों में किसी विचार या उद्देश की बारंबार अभिव्यक्त करने के लिए प्रयुक्त एक यादगार, आधर्श, वाक्य या सुक्ती हैं, बच्चों, नार आवाची शब्द है आवाज, शोर, अत्वा, सामुहिक आवाज, इसी तोर पर हमारे नारा लेखन का दूसरा एक व्याक्या इस तरह से बन जाती हैं, उसका अर्थ इस तरह से बन जाता हैं, किसी मांग की और, किसी मांग की और धान दिलाने या प्रसन्नता और उच्चाह व्यक्त करने के लिए बार-बार बुलंद की जाने वाली सामुहिक आवाज, याने नारा लेखन, तो बच्चों, हम आगे देखते हैं, नारा लेखन कैसे होना चाहिए, यह सबसे महत्वपूर्ण बात हैं, और आपको यह धान में रखनी हैं, और इन बातों को अगर आपन ध्यान से पूरा किया, तो आपका नारा लेखन बहुत ही अच्चे महत्स आपको दिलवा सकता है, तो सबसे पहली बात हैं, नारा लेखन के लिए सरल, सहत, शब्दों का प्रयोक होना चाहिए, आकरशक्ता लाने के लिए लए और तुकांत, यानि राइमिंग वर्ड्स का प्रयोक आपको यहाँ पर करना है, अवशक्ता नुसार चित्र निकाल कर उसे रंगों द्वारा आकरशक बनाए, यानि जिस तरह से हम विग्यापन करते थे, विग्यापन में हम कलर नहीं देते थे, लेकिन यहाँ पर आपको रंगिन पेंसिल से भी आपने उस चित्र को कल यानि रंग दिये, उसमें रंग भरे तो उसके आकरशक्ता और भी आप बढ़ा सकते हैं, बच्चो नारा लेखन यहाँ दो या दो से अधिक पंग्तियों में भी लिखा जाता है, कभी कभी एक पंग्ति का भी होता है, ध्यान में रखना है उत्वा दिया जाता है, नारा लेखन क्या है, तथा नारा लेखन किस कौन-कौन से विशेव पर लिखे जा सकते हैं, उसकी विशेष्टा और उसे कैसे लिखने चाहिए उसकी महत्वबुर्ण बाते, अब हम देखते हैं नारा लेखन के कुछ उधारन, यह पहला उधारन यहाँ पर इस तरह से शिक्षा के उपर, संसार में सबकी बस एक चाह, संसार में सबकी बस एक चाह, रोटी, कपड़ा और मकान, पर शिक्षा से ही बनता मानव सबसे महान, आज का जो वर्तमान समय, जो हैं हमारा उस समय से, समस्या से जुड़ा हुआ, हमारा एक नारा लेखन है, नहीं किसी से हाथ मिलाएं, नमस्ते करके काम चलाएं, कोरोना को दूर भगाएं, कोरोना को दूर भगाएं, तो इस तरह से आप चित्र निकाल कर, नारा लेखन कर सकते हैं, जैसे कि हमने देखा कि नारा लेखन एक पंक्ती का या दो पंक्ती का हुई होता है, बस बच्चो इतना सा लिखने के लिए, आपने उसे अच्छी तरह से, आपकी क्रियेटिविट के उपर ही है, सुनो मेरे भाई, सुनो मेरे प्यारे, कोरोना को अगर भगाना है तो, मुपर माक्स लगाना है, भीड से दुर रहना है, यह हम सब का कहना है, तो इस तरह से यह जैसे की हे हैं, यह जो लास्ट में लह बद्दता और तुकांत शब्द यानि राइमिंग वर्ड्स आये हैं, जिससे एक लह बन जाती है, तो इसलिए तुकांत शब्दों का कितना महत्व हैं नारा लेखन में, यह आप जान चुके होंगे, अगला हमारा है जल सवरक्षन के उपर, पानी से है हरियाली, पानी नहीं तो जीवन में होगी बद्धाली, होगी बद्धाली, तो इस तरह से हमारा नारा लेखन है, जल सवरक्षन के लिए आगे देखते हैं, सेम जल सवरक्षन के लिए ही दिया गया है, जीवन जितना अनमोल है, पानी का लोगों के मन में इसके प्रति यानि जन जागरूती करनी हैं तो हम स्याहिती लिया ! आगे हमारा स्वच्छता अभियान के ऊपर है !! आओ करे कुछ ऐसा काम देश की हो उची शान जन जन की अब यही पुकार स्वच्छ भारत हो अपना यार स्वच्छ भारत हो अपना यार आगे देखते हैं लड़का लड़कियों के शिक्षा के उपर है यानि लड़की बचाओ लड़की पड़ाओ इस तरह से यहाँ पर विशे अगर दिया है तो मैंने यहाँ पर एक स्लोगन यानि नारा लेखन किया है मैं भी चूँ सकती हूँ आकाश बस मोके की है मुझे तलाश तो इस तरह से हम नारा लेखन कर सकते हैं आगे हमने देश के महानता के उपर हमारे भारत देश के उपर लिका हुआ है अनेकता में एकता ही हमारी शान है इसी लिए मेरा भारत देश महान है तो इस तरह से बच्चो आप नारा लेखन कर सकते हैं जो घोश वाक्य होते हैं उसे ही हम यहाँ पर नारा लेखन के लिए कर सकते हैं बाल मजदूरी के उपर यहाँ पर मैंने दो नारे लिखे हुए हैं यहाँ पर आपको बस एक ही नारा लिखना है देखो बच्चो पहला हमारा बाल मजदूरी के उपर नारा है बाल मजदूरी है अभिशाप बाल मजदूरी है अभिशाप बालों को से मजदूरी करवाना है पाप बच्पन से ही है मेरा सपना पढ़ना और पढ़ाना यह रहा हमारा बाल मजदूरी के उपर आप दुसरा स्लोगन भी हम इस तरह से लिख सकते हैं अभी तो हमको करनी है पढ़ाई मत करवाओं हमसे कसरत और कमाई तो बच्चो इस तरह से हमारे स्लोगन यानि नारा लेखन के उधारन है आईतिःसिक पर अगर आप देख सकते हैं कि जिस तरह से हमें नेता जी ने कहा था कि तुम मुझे खूंदो मैं तुम्हें आजा दी दूंगा यह भी तो एक नारा लेखन ही है आईतियासिक जिस तरह से अगर रक्तदान हो तो रक्तदान अगर विशे दिया गया है तो आप इस तरह से लिख सकते हैं कि रक्तदान ही जीवनदान है, महानदान है इस तरह से हम लिख कर लिख सकते हैं जैसे कि हम एथियासिक में से दो कि साइमन गो बैक यानि साइमन वापस जाओ तो इस तरह से जो गोश वाक्य हैं यानि उसे ही नारा लेकन कहते हैं एक पंग्तिका भी हो सकता है बस बच्चो आपको जो जिस तरह से आता है आप अपने मन से अपने शब्दों से उसे लिखने का प्रयास जरूर करना यही यहाँ पर आपकी creativity देखने के लिए यह नारा लेकन परिसिती के अनुसार यहाँ पर थोड़ा सा बदलाव सिब्यसी ने किया हुआ है और आपके syllabus में यह नारा लेकन writing skill के लिए दिया गया है तो बच्चो इन सभी जानकारी से आप जरूर समझ गए होंगे कि नारा लेकन इतना कठीन नहीं है आप उसे बहुत अच्छी तरह से करोगे यही आशा करती हूँ और हम यही पर रुखते हैं धन्यवाद